जामुन ना खाने वाले ध्यान से पड़े जामुन इम्मुनिटी बढ़ाने के लिए बहुत अच्छी नैचुरल दवा है जामुन के 10 पके हुए फल रोजाना खाने से शरीर के सारे सिस्टम की इम्मुनिटी बहुत स्ट्रॉंग हो जाती है नमबर दो जामुन हर्ट को मजबूत बनाता है 50 ग्राम जामुन रोजाना सुबह नास्ती के साथ या दोफैर के समय खाने से दिल की मास पेसियां और धमनियों को बहुत मजबूती मिलती है हर्ट मजबूत होता है नमबर तीन जामुन का सेवन पत्री या किड्नी स्टोन होने पर बहुत फायदा करता है रोजाना 10 से 12 पके हुए जामुन के फल को सेंदा नमक लगा कर खाने से किड्नी की पत्री गल कर निकल जाती है नमबर तिन जामुन पेड़ साफ नहीं होने की समस्या को भी दूर करता है 100 ग्राम जामुन के फल पर नमक डाल कर रोजाना 7 दिन खाने से अपच्चे और पेड़ साफ नहीं होने की समस्या बिलकुल ठीक हो जाती है नमबर पाँच जामुन लीवर के लिए अमरित माना जाता है जामुन का एक कप रस रोजाना दो हफ़ते लगातार पीने से फैटी लीवर और पीलिय की बिमारी ठीक हो जाती है और लीवर नए जैसा हो जाता है नमबर चे, जामुन हर तरह की ठकान को भी दूर करता है एक गिलास पाणी में 50 ग्राम जामुन और 2 चमच मिस्रे डाल कर उबाल ले फिर ठंडा करके जामुन को इसी पानी में मैश करके छान ले जामुन के इस सरबत को पीने से हर तरह की ठकान दूर हो जाती है नमबर साथ जामुन खासी को भी ठीक करता है अच्छे पके हुए जामुन पर काला नमक डाल कर खाने से खासी में तुरंत लाप मिलता है गला खुल जाता है और गले का दर्थ खत्म हो जाता है नमबर आठ जामुन पेट दर्थ को भी ठीक करता है जामुन के फल को दो घंटे पानी में रखने के बाद इसका रस निकाल ले जामुन के एक चुथाई कप रस में एक चुटकी सेंदा नमक मिला कर पीने से पेट दर्थ और दस लगना बिल्कुल ठीक हो जाता है नमबर नो जामुन यादास को भी बहुत तेज करता है रोजाना 100 ग्राम जामुन के पके हुए फल खाने से दिमाग की नसों को मजबूती मिलती है और यादास बहुत तेज हो जाती है जामुन दातों और मसूडों के लिए भी बहुत अच्छा होता है जामुन खाने से दातो का पीलापन संजनाट मुसूडों की सूजन ये सब रोग ठीक हो जाते हैं दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे और इसकी जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और चैनल को सस्क्राइब करें आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद